हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से चैनल में। तो प्यारे बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं संधारित्र के बारे में। जैसा कि हम पिछले वाले लेक्चर में देख चुके थे, संधारित्र का सिद्धांत क्या होता है। अब उसके आगे हम पढ़ेंगे है ना, समांतर प्लेट संधारित्र क्या होता है और इसके लिए हम कैपेसिटेंस को कैसे फाइंड आउट करते हैं। चलिए पहले समझते हैं समांतर संधारित्र क्या होता है बिना किसी देरी के। तो आइए साथ में चलते हैं और आपके हाथ में है ना एक पेन और पेपर होना चाहिए, है ना, तभी मज़ा आएगा इसका। अगर आप पिछला लेक्चर नहीं पढ़ रखे हैं तो आप ज़रूर पिछले वाले लेक्चर को देख कर आइए, जिससे आपको है ना यह बहुत अच्छी तरह से समझ में आए। इस लेक्चर में हम केवल समांतर प्लेट संधारित्र क्या होता है और उसके Capacitance को कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, संधारित्र का व्यंजक कैसे निकालना, उस चीज़ को हम यहाँ पर बात करेंगे। आइए समझते हैं समांतर प्लेट संधारित्र क्या होता है। देखिए हमारे पास दो धातुएँ होती हैं। कितनी धातुएँ होती हैं? दो। बोलो कितनी होती हैं? दो। ठीक है। अब देखिए एक को क्या करते हैं ना, हमारे पास दो ऐसे समांतर क्या होंगे, प्लेटें होंगी। एक को हम मान लेंगे एक्स, दूसरे को क्या मानेंगे वाई। ठीक है, ये दोनों एक स्टैंड से क्या होती हैं, खड़ी होती हैं। ठीक है, ये भी आपका एक स्टैंड है, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है दोनों आपस में कुछ दूरी पर है ना समांतर रखी जाएँगी। ठीक है, कुछ दूरी पर, यानी कि दूरी कितनी होगी, डी। ठीक है, कुछ दूरी पर रखी जाएँगी और एक प्लेट का नाम क्या होगा, एक्स, दूसरे का क्या नाम होगा, वाई। ठीक है, हम क्या करेंगे, एक्स वाले प्लेट को, ठीक है, एक्स वाले प्लेट को हम स्वर्ण पात्र से जोड़ देंगे, या ध्यान रखना जो स्वर्ण पात्र से जोड़ा जाएगा उसे क्या देंगे, आवेश देते हैं। ठीक है, और जो सेकंड वाला होता है ना उसे किससे जोड़ देते हैं, अर्थ से। ठीक है, इस तरह का जो कॉम्बिनेशन प्राप्त होता है आपको, इसी को हम क्या कहते हैं, समांतर प्लेट संधारित्र कहते हैं, parallel plate capacitor. तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं इसके व्यंजक पर। हम उसमें यही काम करने वाले हैं कि भाई हमारे पास दो प्लेट होंगे एक्स और वाई, इनके बीच का गैप कितना होगा, डी होगा, और इनका प्रत्येक का जो क्षेत्रफल होगा कितना होगा, ए। जब हम इस क्यू आवेश को है ना, मतलब क्यू आवेश को ए प्लेट को देते हैं, इस एक्स वाले प्लेट को क्या करते हैं, देते हैं, ठीक है, ए क्षेत्रफल में, तो प्रेरण के कारण वाई वाले प्लेट पर क्या उत्पन्न हो जाता है, है ना, उसी के विपरीत जैसा आवेश उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, उस पर प्लस है तो इस पर माइनस होगा ड्यू टू अर्थिंग। तो आइए इसी पर हम बात करते हैं और व्यंजक की बात करेंगे। ठीक है, और इनके बीच का माध्यम परावैद्युतांक मान लेंगे, क्या होगा, के भरा होगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं।
देखिए डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हमारे पास दो प्लेटें हैं, इनके बीच का गैप कितना है, डी है, और प्रत्येक का क्षेत्रफल यहाँ पर कितना हम मानते हैं, ए, और इनके बीच में है ना कोई एक ऐसा माध्यम रख देते हैं, इनके बीच में एक माध्यम रखा है, इस माध्यम की वैल्यू कितनी है, के है। कितनी है बोलो, कितनी है बोलो, कितनी है, के। ठीक है, अब हमें क्या करना है ना, यहाँ पर जैसे हम इसको क्यू आवेश देंगे, क्या देंगे, क्यू आवेश, और ये किससे अटैच है, अर्थ से। ठीक है, तो जैसे मैं इसको क्यू आवेश दूँगा ना, प्लस का क्यू आवेश, यानी कि इस पर कौन सा चार्ज आएगा, प्लस का आएगा। ठीक है, उतना ही निगेटिव चार्ज, उतना ही निगेटिव चार्ज इस वाई वाले प्लेट पर जनरेट हो जाएगा। ठीक है, ये प्लेट के आंतरिक मतलब इसके सिरों के बीच में होगा। ठीक है, इधर पीछे वाले पृष्ठ पर नहीं होगा। तो अब देखिए ये प्लस का है इस पर, एक्स पर, और वाई पर क्या है, माइनस का। तो आप यहाँ पर बहुत आराम से देख सकते हैं एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। क्या उत्पन्न होगा, वैद्युत क्षेत्र ई, है ना। अगर मैं मान लूँ यहाँ पर इसका जो आवेश घनत्व है एक्स पर प्लस का सिग्मा और इस पर कितना है, माइनस का सिग्मा, तो हम एक रिलेशन जानते हैं, हम जानते थे, ठीक है, क्या जानते हैं, हम जानते हैं, हम जानते हैं अ, <clears throat> समांतर प्लेटों के मध्य कितना वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, आपको शायद बताया गया था, कितना होता है भाई, अरे बोलो यार, सिग्मा अपान कितना, एप्सिलॉन not, Gauss प्रमेय में प्रूव किया था। अगर आप इसको नहीं जानते हैं कैसे आया तो आप गॉस प्रमेय में जाएँ और वहाँ पर जो आपको मिल जाए हेडिंग समांतर प्लेट के कारण, है ना, उसके बाहर या अंदर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते थे, है ना, तो अंदर इतना आता था सिग्मा अपान कितना, एप्सिलॉन not. अगर हम सिग्मा की बात करें तो सिग्मा कहता है सर क्यू अपान ए होते हैं हम, क्या होते हैं, क्यू अपान ए, है ना, charge density per unit area. अगर यहाँ पर मान रख दिया जाए ई का तो आप यहाँ पर देखेंगे कितना आ जाएगा, Q upon epsilon naught A. ठीक है, अब चलिए ये तो आ गया। अब देखो जैसे आवेश देंगे तो इनके बीच में एक विभवांतर स्थापित होगा। क्या स्थापित होगा, विभवांतर। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पर विभवांतर की, ठीक है, विभवांतर, ठीक है, तो ये जो विभवांतर होगा ना, कहेगा सर ये जो विभवांतर आया है वैद्युत क्षेत्र और उसके बीच की दूरी का मल्टीप्लाई कर दो आप, ठीक है, आपको मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक काम करना भूल गए हम सब लोग, इसका माध्यम कितना था, के, तो यहाँ पर क्या लेना था मुझे, के, ठीक है, ये तो काम करना ही पड़ेगा आपको, है ना। अगर वायु माध्यम होता तो के का मान क्या रख देते, वन, ठीक है, जब तक के नहीं है तब तक ये वायु माध्यम या निर्वात के लिए वैलिड है। चलिए अब बात करते हैं विभवांतर पर। तो यहाँ पर V equal to E into क्या होता है, डी, ठीक है, हम सब लोगों ने सीखा था वैद्युत विभव वाले चैप्टर में। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ई और ई का मान पुट कर देंगे, है ना, जो भी आया था। देखिए V is equal to E की वैल्यू कितनी थी ये, है ना, यहाँ पर लिख देंगे ई का मान रखने पर, ई का मान रखने पर, ई का मान रखने पर। चलो भाई यहाँ पर रखो मान, क्यू अपान कितना, के एप्सिलॉन not A into कितना, डी। एक काम करो, क्यू को है ना इधर भेज दो, वी अपान कितना हो जाएगा, क्यू बराबर डी अपान के एप्सिलॉन not A. अच्छा भाई आपको एक बात बताऊं, सी is equal to क्या होता है, क्यू is equal to क्या होता है, सी बी। हमें तो धारिता चाहिए ना, तो आप जानते हैं सी बराबर क्या जाएगा, बोलो बोलो, क्यू अपान कितना, वी। तो आप देखो अगर सी रखना है तो क्यू अपान वी करना पड़ेगा, जबकि इसका उल्टा मुझे पता है। तो इसको पलट देते हैं एक बार, क्या करते हैं, पलट देते हैं। आइए इसको पलटते हैं। जब इसको पलटेंगे तो क्यू अपान क्या बनेगा, क्यू अपान कितना, क्यू अपान वी, क्यू अपान कितना, वी, और ये भी पलट जाएगा एप्सिलॉन not के ए अपान कितना, डी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं भाई क्यू अपान वी की वैल्यू कितनी है, सी, कितनी है, सी। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एप्सिलॉन not के ए अपान डी। ये इसकी धारिता आ गई। समांतर प्लेट संधारित्र की क्या है, ये धारिता है। समांतर प्लेट संधारित्र की क्या है, ये धारिता है। अब आप कहेंगे सर ये जो धारिता है ना वायु या निर्वात माध्यम के लिए क्या होगा। देखिए हम जानते हैं वायु या निर्वात के लिए बात करना हो, निर्वात, ठीक है, तो उस समय के का मान कितना होता है, वन होता है। अब इस समय जो धारिता आएगा कितना आएगा भाई, सी को हम सी नॉट बना देंगे, नॉट का मतलब वायु या निर्वात के लिए बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा एप्सिलॉन not A upon D. अब आप एक चीज़ ध्यान से देखो, अगर हम बात करें इसकी निर्भरता की, है ना, धारिता के निर्भरता की, तो यहाँ पर ये तीन फैक्टर पर मेनली डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है, के पर, ए पर और बीच की दूरी डी पर, ठीक है। आइए इनके बारे में भी समझ लेते हैं। आपका यहाँ तक डेरिवेशन हो गया है, ठीक है। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि भाई किन बातों पर निर्भर करते हैं, तो आप आगे थोड़ा सा और बात जोड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे हम सब लोग बात करें समांतर प्लेट की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक, तो जैसा कि हम जानते हैं, हम क्या हैं भाई, जानते हैं, हम जानते हैं, क्या जानते हैं, सी is equal to अभी अभी आया था एप्सिलॉन not के ए अपान डी। तो देखो जो सी है ना वो किन चीज़ों पर निर्भर करता है, पहला पॉइंट सी जो है ना वो अनुक्रमानुपाती होगा किसके, के के, यानी कि ये माध्यम, माध्यम पर क्या करता है, माध्यम पर भी निर्भर करता है। और सेकंड चीज सी जो है ना अनुक्रमानुपाती किसके होगा, एरिया के, यानी कि अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल पर भी क्या करता है, निर्भर करता है। अनुप्रस्थ अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, काट क्षेत्रफल पर भी निर्भर करता है। अगर आपसे बोल दिया जाए ना माध्यम की वैल्यू बढ़ाएँ तो सी का मान बढ़ेगा कि घटेगा, तो देखिए के अगर बढ़ेगा तो सी की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी भाई। अगर ए बढ़ा तो सी की वैल्यू भी क्या होगी, बढ़ेगी। अगर थर्ड पॉइंट की बात करें, है ना, डी किधर है, नीचे, तो अनुक्रमानुपाती किसके होगा, डी के। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो सी है ना, क्या सी, वो दूरी के व्युत्क्रमानुपाती है, यानी कि डी अगर बढ़ा तो सी की वैल्यू क्या होगी, घट जाएगी अपने आप, है ना। तो बीच की दूरी पर भी क्या करता है, निर्भर करता है, बीच की दूरी पर निर्भर करता है, ठीक है। तो आप ये बातें है ना ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में ऐसे डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, यदि दो प्लेटों के बीच का माध्यम बढ़ा दिया जाए, यानी कि के की वैल्यू को क्या कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए, ठीक है, के की वैल्यू को क्या किया जाए भाई, बढ़ा दिया जाए, तो सी वैल्यू पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, तो भाई ये भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो आई होप आपको ये समझ में आया है। और आप है ना इस वीडियो को है ना जब बार बार, एक बार दो बार, कम से कम आप दो बार देखें, है ना, कोई सा भी वीडियो हो, ठीक है, तब जा कर के आपको है ना अच्छे से क्लैरिटी होती है। एक वीडियो में क्या होता है ना, नया नया सा लगता है, लेकिन जब आप सेकंड चीज़ है ना वही चीज़ देखते हैं तो थोड़ा दिमाग में है ना वो चीज़ें बैठने लगती हैं। तो आप ज़रूर कोशिश करें, है ना, दो बार रिवीजन करना कुल मिला के। अगर आप कॉपी में नोट कर रहे हैं तो आप रिवीजन कर लिया करें उसी से, वही काफ़ी है, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।